कैसे होते हैं वो लोग जिनका जन्म होता है ऑक्टूबर के महीने में यानि यह नहीं पता कि साल, किस दिन, बस यह पता है कि शायद ऑक्टूबर के महीने में जन्म हुआ तो उनका वेक्थित्व, उनके करियर, रिष्टे और कुछ सुझा इसी विश्य में जाफ से बात करही हूँ, जुड़े रहे हूँ ही एवरीवन, दिस जया करम शनननी, वेपम तू इन्विंसिबल पैशन तॉख शो, जान हर हफ़्टे, वेंस्टे एंट संडे, इंग्लिश और हिंदी में मैं आपके साथ, नुम्रालजी, वास्तू, अस्ट्रॉलजी से जुड़ी हूई, कुछ बातें शेयर करती हूँ, इस मन्त की सीरीज में अब तक हमने जैनुरी से सेप्टेमर की बात करी है और आज बारी है आक्टूबर वालों की तो अगर आप उत्सुक हैं और रेडी हैं जाने के लिए की वाट इक्जाक्ली इस यू पोस्नालिटी लाइक कैसा है आपका वेक्टत इसे पहले शेर करूँ जल्दी से सब्सक्राइब करें और जुड़ चाहिए हमारे इस इन्विंसिबल परिवार के साथ क्योंकि कहीं न कहीं हर व्यक्ति के साथ अंक जुड़ा हुआ है फरक इतना है कुछ को पता है कुछ को नहीं और जिने नहीं पता है अगर वो अपने जीवन को अब्जर्व करेंगे तो बहुत समझ में आ जाएगा कि कौन सा नंबर है जो उनके जीवन पर रूल कर रहा है और कौन सा नंबर है जो प्रॉबलम क्रेट कर रहा है सारा गेम इसी का है पर क्योंकि आज आपकी बारी है वो लोग जिनका जन्म हुआ है अक्टूबर के महीने में तो जल्दी से यह कहूंगे कि देखी अक्टूबर है दस्वा महीना वैसे तो दस्वा महीना है लेकिन इसके साथ जुड़ा हुए अंक एक एक को हम एस्ट्रालिजी निमरालिजी में सूरे के साथ जुड़ते हैं लेकिन जन्वरी का महीना भी है सूरे के साथ जुड़ा हुआ फरक यह है जन्वरी से आक्टूबर में इसमें एक जीरो आता है यह वो हीरो है जिसके साथ जुड़ गया उसका जो कमाल है उसकी जो qualities है उसकी जो strength है उसका जो power है बढ़ा देता है अकेले काम का नहीं है लेकिन हर वेक्ति जीरो के पीछे ही पड़ा है एक लेके घूम रहा है और ये जीरो इस एक के साथ आया है तो बन गया 10 अक्टूबर का महीना अब बिल गेट्स हों चाहे महात्मा गांधी हों या क्रिस्टोफर कोलंबस कमाल अक्टूबर के मंत का है हाँ बहुत सारी चीजे हैं बगेर मेनत के नहीं होगा लेकिन common है इन सब में पैदाईश अक्टूबर की यू कहूं तो कुछ लोग कहते हैं न कि देखने में बड़े खुबसूरत होते हैं अक्टूबर वाले वो हैं कि beauty with brains देखने में भी और दिमाग के भी ये वो लोग है दे हैव गुड ब्लेंड तो बहुत स्मार्ट होते हैं इन में एक औरा और एक अट्रैक्शन होती है लो कर्शित होता है तो इन में भी एक औरा है और उमर के साथ साथ इनका पावर इनकी अट्रैक्शन बढ़ती है इन्हें ऐसी वेसी कोई चीज पसंद भी नहीं आती राजसी ठाटबाट है like a royal taste everything needs to be that polished and poised वो उन्हें पसंद आता है अब बात कहूं तो थोड़े से ये वो लो ये ये वो लोग हैं दिखने में अच्छे हैं दिमाग के बहुत स्मार्ट हैं लेकिन जब जहां क्या कैसे वो लाई ये इन्हें बखोवी आता है है ये कमाल की हबिट और लाइफ में इनकी जितनी भी situations होती हैं ये भी इनकी खासियत है कि जितनी भी situation so they need they overcome very well they know actually कि उन हाल को उन हालात को आप कैसे ओवरकम कर सकते हैं तो यह कहना आती शुक्ति नहीं होगा कि यह स्ट्रीट स्मार्ट यह शार्प यह एक्सपर्ट इन वाटेवर दे डू उनका जो यह एक्सपर्टीज है वो उन्हें कहीं न कहीं जीवन में आगे ग्रो करने में बहुत मदद करता है इन वर्न वर्ड बहुत खुबियां हैं तो शायद इस वज़े से दे आर ओल ओवर यह स्कैटर्ट यह भी करना है वो भी करना है जुड़े रहिए अंत में जो बोनस्ट में शेयर कर रही हैं कुछ सुझाओ कि आखिर यह जो कुछ इनको लाइफ में हिल्प हो जाए पर intelligent, good looking, or beauty with the brains ऐसे लोगों के बारे में जैसे सूरे का तत्व होता है ना confidence भी होता है इनमें किसी के आगे जुकना ना अब अगर रिष्टों की बात कर ली जाए तो romantic होते हैं छुटी छुटी बात पर अगर break up भी हो गया ना तो रोएंगे नहीं इन्हें सीखना पड़ता है how to let go पर रिष्टों में ये बहुत loyal होते हैं धोखा नहीं देते हैं हाँ इनके साथ एक आद बार धोखा हो जाता है who they date, things don't work out और बात में पश्टाते हैं और यूं कहूं तो उसकी वज़े ये है they rush for relationship पहले भागते हैं कि relationship और फिर break up हो आप पिर जल्दी से दूसरे पे जाते हैं rather than learning from their mistake, इन्हें ये सीखना पड़ेगा कि सही क्या है गलत क्या है या समय अनुकूल काम कैसे करें, that's one area जहां अक्टूबर वाले लोगों को बहुत मेहनत करनी है, they are all over, jack of all trades, master of none, जो ये focus की कमी है, ये वो लोगे इनमें बहुत गुड़ हैं, लेकिन दस नाउं पैर रखके कोई किनारे तक पहुचा हो, मुश्किल है, एक नाउ में पैर रखके, so focus ज़रूरी है, रिष्टे की बात कहूं, love marriages भी इनकी होने के बहुत chances होते हैं, और अगर नहीं होते हैं, break up होते हैं, तो loyalty के मामलों में थोड़ा समय लेते हैं, फिर किसी और से जुड़ में, जुड़ गए, loyal होते हैं, लेकिन demanding होते हैं, आप कितने भी ठके हारे हों, they like to look prim and proper, लेकिन expect भी करते हैं कि घर भी बिलकुल एकदम perfect हो, spouse भी एकदम ठीक हो, सब कुछ ठीक हो, और यूँ कहूं तो चैन से बैटने वाली आदत नहीं होती है, मतलब एक पैर घर में, ए करना है, ऐसे होना चाहिए, and just an advice, ये सारी बाते मैंने observe करी हैं, लेकिन हर बात हर अक्टूबर में जन्में वेक्ति के साथ लागू हो, जरूरी नहीं, कुछ बातें जरूर लागू होंगी, और चाहूंगी कि यहां आप episode देख रहे हैं, तो comment करें कि कौन सी बात आपको ल administration, power, authority, उन सब में इनको support मिलता है और आगे भी बढ़ते हैं, कहीं न कहीं, January वालों से ज्यादा इनको authoritative positions मिलती हैं, क्योंकि zero का कमाल है, technical field में, politics में, business में, administration में, कहीं पे भी रहेंगे तो lead बनना चाहते हैं, किसी के under में second fiddle they don't want to play, doctors भी बन सकते हैं, medicine field में जा सकते हैं medical store भी इनके होते हैं, तो ऐसे देखी कोई भी चीज जहां they get to control, और धन की बात करे हम तो धन इन्हें इनी मेहनत से आता है, अच्छे परिवार में भी जन में होते हैं तो they get to increase that, बढ़ाते हैं, नहीं तो business mind होता है, और क्योंकि इन्हें पता होता है कब कहां, कैसे कहना, इ रिष्टे हो गए, करियर हो गया, धन हो गया, अब उससे भी ज्यादा important है सेहत, सेहत की बात करूँ तो कुछ अक्टूबर वालों को सिर में चोड लग सकती है बच्पन में या ऐसे ही लग गए, सिरदर्द या माइग्रेन की शिकायत हो सकती है, आँखों से जुड़ी हु में आप देखेंगे कि उन्हें बोन, मसल्स के इश्यूज भी रहते हैं, और अवराल, इनकी बिल्ट स्ट्रॉंग होते हैं, अंकों के विशे में कहूं तो इन्हें 2359, ये नंबर सीरीज है, जो इनको सूट करती है, और ये अगर अबजर्व करें, क्योंकि जन्वर्ष नह होते हैं, वो दिन 5 था, या 9 था, या the day you got married was 3, या बच्चे का जन्म आया है नंबर 2 पे, this is how the numbers show up in the life, color wise कहूंगी तो जरूर लाइट colors या golden shades, जैसे सूरी के shades होते हैं, light yellowish or the golden yellow, a little green, अच्छा है, इनके लिए Sunday, Monday, Tuesday, Tuesday कभी कभी लेकि थर्स्डे ज्यादा तर, तो यूं कहूं Sunday, Monday, Thursday and sometimes Tuesday, वैसे ये days observe करें तो इनके काम असानी से बनते हैं, अब आरी है bonus tip की, bonus tip से पहले आपसे एक बात जरूर कहूंगी, ये आप सबने बहुत ही प्यार दिया, खासता और पर कहूंगी, the month of में, observe करी अपनी life को, कि अच्छा कभ हुआ, या कभ मुश्किले आईं, कभ problem आईं, तो वो आपको automatically, अगर आपके लिए October में आप जन्मे हैं, और आपके लिए August मन्त में बहुत problem साती हैं, खर्चे बढ़ आते हैं, बीमार हो जाते हैं, आफिस में problem आती हैं, तो देखिए आपके लिए अंक आठ सूट नहीं कर रहा है, तो फिर Saturday भी सूट नहीं करेगा, और आठ तारीक भी सूट नहीं करेगी, और यूँ ही देखिए कि कि आपका कोई खास दिन, खास साल अच्छा था, उसका number total के आया, क्योंकि हर व्यक्ति अपने जीवन से ही सीखता है, और आपके जिन्दगी को आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, आप October वालों के लिए मेरी सिर्थ दो ही suggestions है, एक कि आपकी life में problem रहती है, अगर career की, या आप इतने ambitious हैं कि आपको अपने अनुसार वो growth नहीं मिल रह हैं, आपकी life का एक तोड़ है, problem बहुत रहती है ना, तो वो आपके रिष्टे में पता चल जाता है, या यू कहूं कि, office में, work relationship में, या बच्चों के साथ, या negative, या impact हुआ, गलत सोबत का, तो extra marital affairs के chances होते हैं, इन सबसे अगर आपको life में balance करना है ना, first, watch your ego, second, या जीवन किसी ना किसी charitable cause को support करिये, एक होता है धन भी देना, yes, cause आप देखिए, कि किस charitable, कौन सा ऐसा है काम जिसमें आप मदद कर सकते हैं, धन से भी, मन से भी और तन से भी, you have to physically go help, कितने भी busy हों आप, आपकी life में, हर चीज़ में आपको balance, remedies, support, guidance मिलेगा, अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं, उमीद करती हूँ, यह episode आपको पसंद आया, जरूर शेयर करें मुझे अपने comments में, कि आपको कौन सी बातें लगी, they really resonated well with you, take care and I'll see you soon.